Good morning class second, Hindi पाठ 8, जासूस बेटी। बात काफ़ी पुरानी है। उस समय मेदिनी 10 वर्ष की बालिका थी। ये जो जासूस बेटी की कहानी है, ये एक लड़की है जिसका नाम मेदिनी है, 10 वर्ष की, 10 साल की एक लड़की है, तो यह उसके ऊपर दी गई है। वह कक्षा 6 में पढ़ती थी। बुद्धिमानी में उसका कोई जोड़ नहीं था। सभी उसकी बुद्धिमानी व दूरदर्शिता का लोहा मानते थे। अनेक कठिनाइयों का हल तो वह चुटकी बजाते ही खोज लेती थी। एक लड़की थी जिसका नाम क्या था? मेदिनी, और 10 साल की थी, कक्षा 6 में पढ़ने वाली थी। उसका दिमाग इतना तेज़ था, इतनी बुद्धिमान थी कि अपनी कक्षा में सबसे ज़्यादा आगे थी और सभी चीज़ों को समझ जाती थी, दूर से हर चीज़ को पहचान लेती थी और सभी का जो प्रॉब्लम होती थी सॉल्व करती थी उसको। उसे पढ़ने लिखने का बहुत शौक था। कक्षा में वह सबसे बुद्धिमान बालिका मानी जाती थी। उसकी इच्छा थी कि बड़ी होकर वह जासूस बने और अपराधियों को पकड़कर दंडित करवाए। वो बड़ी होकर एक जासूस बनना चाहती थी। एक दिन प्रायः जब वह पढ़ रही थी, उसके पिता उसके लिए उसके पास आए और पूछने लगे, मेदिनी बेटी, क्या तुमने मेरा पेन लिया है? मेदिनी के जो पापा थे वो उसके पास आकर पूछते हैं कि क्या तुमने मेरा पेन लिया है? नहीं पापा, मेदिनी ने उत्तर दिया। तब पेन कहाँ चला गया? वे बोले। उनका जो मेदिनी के जो पिता थे उनका एक पेन था तो वह खो गया था। उन्हें पेन की अत्यंत आवश्यकता थी, उन्हें कुछ लिखना था। एक से वे और भी अधिक चिंतित थे, एक बात से और भी चिंतित थे कि वह यह कि पेन बहुत कीमती था। उन्होंने घर के प्रत्येक सदस्य से पूछा, पेन के बारे में पूछताछ की, परंतु कुछ भी पता न चला। उनका जो पेन था उनके पापा का, वो कैसा था? बहुत कीमती था। तो उन्होंने सबसे पूछा कि उनका पेन कहाँ है, तो किसी ने कोई भी उत्तर नहीं दे पाया, उनका पेन नहीं मिला। संध्या के समय जब मेदिनी पिता के साथ बैठी थी, नौकर बलराम जो 18-20 वर्ष का है युवक था, उसने उनके लिए चाय और समोसे लाया। उनके घर में एक नौकर था जिसका नाम था बलराम। तो जब मेदिनी अपने पापा के साथ बैठी हुई थी शाम के समय, उनका नौकर उनके लिए क्या लेके आया? चाय और समोसे। उसके लिए चाय और समोसे लाया। बलराम जब उन्हें चाय और समोसे परोसने लगा तो मेदिनी ने उससे पूछा, बलराम तुम्हारी कमीज कहाँ है? वास्तव में बलराम उस समय कमीज पहने हुए नहीं था, उसने केवल बनियान पहन रखी थी। जब वह चाय और समोसे लेके आया तब मेदिनी ने पूछा कि तुम्हारी कमीज कहाँ है, शर्ट कहाँ है? तो उस समय क्या था, वो बिना शर्ट के था, अब सिर्फ बनियान पहने हुए था। मैंने धोकर उसे धो दिया है, बलराम ने जवाब दिया।
फिर तुमने अपनी बनियान क्यों नहीं धोया? मेदिनी ने प्रश्न किया। यह तो बहुत मैला है। मेदिनी ने कहा, जब शर्ट धोया आपने, कमीज़ धोई तो आपने अपनी बनियान क्यों नहीं धोई? ये भी तो मैली है। बलराम बोला, मेरे पास अधिक समय नहीं था। अब तो तुम्हारी कमीज़ सूख गई होगी, मेदिनी ने फिर पूछा। जाओ और उसे पहनो। देखो, जो पेन तुमने कमीज की जेब में छिपाया था उसे लाना ना भूलना। यानी कि मेदिनी को पता चल गया था कि जो पेन था वो किसने लिया था, बलराम ने। तो तुम्हारी उस, उससे बोलती है कि आपकी कमीज़ सूख गई होगी, उसे पहन लो और जो पेन तुमने कमीज में लगाया था जेब में उसे भी ले आओ। सुनते ही बलराम डर गया। वह कुछ न बोला। वह मेदिनी के पापा के पैरों पर गिरकर रोने लगा। मुझे माफ़ कर दीजिए, मैं ऐसा कार्य फिर नहीं करूँगा। तो जैसे ही बलराम ने सुना कि मेदिनी ने उसका नाम लिया तो वो डर गया और डर के मारे उसके पापा के पैरों में गिरकर रोने लगा। उनसे माफ़ी मांगने लगा कि मैं आप ऐसा काम कोई भी चीज़ बिना पूछे नहीं लूँगा। बलराम उठो, पिताजी का पेन लेकर आओ, मेदिनी ने फिर कहा। मेदिनी ने उससे कहा कि उठो और पापा का पहले पेन लेके आओ। बलराम उठा और पेन लाकर मेदिनी की ओर बढ़ा दिया। मेदिनी ने पापा ने बलराम को भविष्य में चोरी न करने की चेतावनी देकर जाने दिया। उन्होंने कहा कि आज के बाद कभी चोरी मत करना, उसे यह कहकर उसे छोड़ दिया। उसके जाने के बाद उन्होंने मेदिनी से पूछा कि तुम्हें कैसे पता लगा कि बलराम ने पेन चुराया है? उसके पिताजी ने, मेदिनी के पिताजी ने उससे पूछा कि तुम्हें कैसे मालूम चला कि इसने पेन चुराया है? मेदिनी के पापा से बलराम को वह यह तो बहुत आसान बात थी। बलराम ने बनियान में छाती के पास रोशनाई लगी हुई थी, यानी कि जो पेन उसने अपनी जेब में लगाया था तो उसकी स्याही उसकी बनियान पर भी लग गई थी। इसका मतलब हुआ कि कमीज पर रोशनाई अधिक लगी थी, जिससे बनियान पर भी वह लग गई। कमीज पर रोशनाई अधिक लगी थी सो उसने धो दिया, परंतु बनियान पर ध्यान नहीं दिया। क्या हुआ था, जो पेन लगाया था उसमें से स्याही उसकी कमीज पर लग गई थी और थोड़ी स्याही उसकी बनियान पर भी लग गई थी, लेकिन वो देख नहीं पाया। उसने सिर्फ अपनी कमीज़ धोकर डाल दी और बनियान पहने रहा, तो उसकी नज़र जो है उस पर पड़ गई और वो पहचान गई। सो उसने और वह पकड़ा गया। मेदिनी ने मुस्कुराते हुए कहा, पापा उसकी और प्रशंसा के भाव से देखकर मुस्कुराने लगे। उन्होंने वह पेन मेदिनी को पुरस्कार के रूप में दे दिया। पापा इतने खुश हुए, उसकी प्रशंसा की और उसे वह पेन पुरस्कार में दे दिया। यानी कि वह इतनी, हमें हमेशा कोई भी चीज़ है उसे बारीकी से देखना चाहिए। तो उसमें इतना दिमाग था कि उसने इसको चोर को पकड़ लिया। तो ये एक मेदिनी की कहानी है। आपको स्टोरी अच्छी लगी होगी तो इसे आप अपनी बुक में रीड करेंगे।